ये बाद सच है कि अंग्रेजी केवल एक भाषा है आपकी बुद्धिमत्त का परिचे नहीं लेकिन जब आप अंग्रेजी बोल रहे हैं तो सही से बोलने में कोई बुराई नहीं This is your neighbor English teacher and today I'll tell you how to introduce yourself properly in English अपने आपको introduce करते समय अंग्रेजी में हमेशा my name is या I am का ही इस्तवाल होता है myself या me का नहीं यानि अगर आप कहें myself xyz you will be grammatically incorrect even though सामने वाला आपकी बात समझेगा Let me give you an example अगर आप कहना चाहें कि मैं एक जहरीला नफरत से भरा हुआ सरकार के पैसो पर पलने वाला पत्रकारिता भूला हुआ बिना आदर्श बिना उसूल वाला इंसान हूँ तो you should not say myself सुसुधीर चौधरी You should say I am or my name is सुसुधीर चौधरी याद रहेगा ना? Why don't you introduce yourselves in the comments?